नमस्ते, मैं हूं देव, आपका म्यूजिक इंस्ट्रक्टर, और आशा करता हूं कि आपको मैं दिख रहा हूं। तो कमेंट करके बताइए कि आप मुझे सुन पा रहे हैं, देख पा रहे हैं या नहीं। हाय शिलोक, कैसे हैं? ठीक है। हाय आबास, हेलो। संतोष, कैसे हैं आप? मैं थोड़ा इसको यहां रख लूं जरा, अब क्लियर है I think. नमस्ते, कैसे हैं आभास, कैसे हैं? न्यू लुक नहीं, बस अभी शेव की है, न्यू लुक तो नहीं है, होती यही है, बट जब भी आपके सामने आता हूँ तब तक बढ़ चुकी होती है घर की खेती। और बताइए प्रीतम कैसे हैं, सचिन कैसे हैं? सो, काफ़ी दिन हो गए थे लाइव आए, आप लोगों से लाइव बात किए, तो मैंने सोचा कि अभी मेरे पास थोड़ा वक्त था। अभी एक मैंने कुछ देर पहले ही एक लेक्चर अपलोड किया है स्टूडियो वन का, जो म्यूज़िक प्रोडक्शन कोर्स चल रहा है, तो मैंने सोचा चलिए लाइव आते हैं, काफ़ी वक्त हो गया। मेरी आवाज़ क्लियर है क्योंकि एसी चल रहा है और गर्मी काफ़ी है, इसलिए मैंने एसी ऑन रखा हुआ है, तो थोड़ा सा शोर, बैकग्राउंड नॉइज आ रही होगी आपको। फिफिन या blue snowball? I think snowball, क्योंकि फिफिन मैंने सुना नहीं। स्नोबॉल, स्नोबॉल, बस बस बार बार कॉपी पेस्ट ना कीजिए, आपको मालूम है कॉपी पेस्ट वाले का रिप्लाई मैं कम करता हूँ। आदर्श कहते हैं really enjoying the Studio One series, now I can say I know two digital audio workstation, that's great. Rap के लिए Audio-Technica A T two zero two zero या M X L seven seventy? For me A T two zero two zero, because वो बहुत क्लीन, बहुत साफ। एम एक्स एल जिनके पास है वही बहुत अच्छा है, बट मैंने A T two zero two zero बहुत साल इस्तेमाल किया है। I think I have used for six seven years approximately, so बहुत अच्छा है।
सैमी मलिक कहते हैं hey sir how are you? मैं एकदम बढ़िया सैमी, आप कैसे हैं? शुभम कैसे हैं? एडवांस्ड मास्टरिंग का लेक्चर, रैपर बहुत प्रणाम गुरुदेव प्रणाम। एडवांस मास्टरिंग, मास्टरिंग एडवांस ही होती है एक्चुअली। एक बार आपको अगर बेसिक क्लियर हो जाए तो आपको uh, सब कुछ ही क्लियरली समझ आ जाएगा कि आपको ई क्यू क्यों करना है, आपको हाई और लो कितना काटना है और क्यों काटना है। uh, उसके बाद आपको कुछ सब्ट्रैक्टिव और कुछ एडिटिव ई क्यू हल्का सा बहुत स्लाइट, क्योंकि ऑलरेडी अगर ज़्यादा करना पड़ रहा है तो आपके मिक्स के अंदर कुछ इशू होगा। फिर आपको हल्का सा कंप्रेशन, अगर सैचुरेशन अगर ज़रूरत है तो थोड़ा सा आप सैचुरेट करेंगे। सॉफ्ट क्लिपिंग आप यूज़ कर सकते हैं अगर आप थोड़ा सा हेडरूम मेंटेन करना चाहते हैं। और उसके बाद ऑब्वियसली स्टीरियो इमेजिंग और फिर लिमिटिंग। तो यही एक चेन होती है मास्टरिंग की, चाहे आप कोई भी सॉफ्टवेयर यूज़ कर रहे हैं और चाहे आप स्टॉक प्लगइन्स यूज़ कर रहे हैं, चाहे आप ऑन बोर्ड गियर यूज़ कर रहे हैं, चाहे आप external V S Ts use कर रहे हैं, सिस्टम यही है। सर प्रीसोनस ट्वेंटी फोर सी या Scarlett two I two with reason? With reason तो आपको फिलहाल नहीं पता लगेगा रीज़न, पर ट्वेंटी फोर सी ले लीजिए, टू इन टू आउट। मेरे पास ट्वेंटी सिक्स सी है, मैंने इसे प्रेफर किया rather than going for Scarlett, क्योंकि कन्वर्टर बहुत क्लैरिटी है। उससे पहले मैं एम ऑडियो यूज़ करता था, जिनके पास भी एम ऑडियो है गुड, मैंने बहुत साल यूज़ किया, no issues, but PreSonus huge difference, huge difference. So go for twenty four C, more clarity, बहुत अच्छे कन्वर्टर। सर आप एक बार पैन लॉ के बारे में बता दीजिए, ऑलरेडी बता रखा है, ninety nine point nine percent आपके जो भी क्वेश्चंस होंगे मैं ऑलरेडी उनके ऊपर वीडियोस बना चुका हूं, तो आप चेक कीजिएगा। सर कौन सा अच्छा है, मैक या पीसी? मैं दोनों यूज़ करता हूं, दोनों के प्रोज एंड कॉन्स हैं। uh, मेरे मेन studio के अंदर मैक होता है और यहाँ पर मैं विंडोज़ लैपटॉप यूज़ कर रहा हूँ और मैंने स्क्रीन के साथ कनेक्ट किया होता है। um, जो मुझे मैक की एक चीज़ जो विंडोज़ के कंपैरेटिवली बेटर लगती है वो है उसका सर्च। मैं सिर्फ किक लिखूंगा और पूरे कंप्यूटर के अंदर जहाँ जहाँ किक है वो सारी ढूंढ देता है, जबकि विंडोज़ का सर्च बार बहुत ज़्यादा ख़राब है। वेट uh, कर रहे हैं, विंडोज़ इलेवन मैंने अभी अपडेट नहीं की है, मैं थोड़ा सा बैकअप लेके विद इन वन और टू मंथ्स मैं विंडोज़ इलेवन पे आऊँगा, फिर देखते हैं उसका सर्च बार किस तरह से हो गया होगा।
पर जो सर्च वाली ऑप्शन है वो मैक की बहुत ज़बरदस्त होती है। Then Windows है, वो आप अपने हिसाब से बहुत ज़्यादा कस्टमाइज़ कर सकते हैं, जो मैक के अंदर थोड़ा कंपैरेटिवली वो होता है। uh, उसके अलावा तो अगर आप कुछ इस तरह का सॉफ्टवेयर यूज़ कर रहे हैं जो ऑपरेटिंग सिस्टम से वो नहीं है, फॉर एग्जांपल लॉजिक सिर्फ मैक पे चलेगा, आप कुछ एबल्टन यूज़ कर रहे हैं जो दोनों के ऊपर ही चलता है, so one is the same thing, आपके कंप्यूटर के स्पेक्स के ऊपर डिपेंड करता है। How to connect MIDI keyboard in Studio One आएगा, स्टूडियो वन के एक एक लेक्चर आएगा। महिर कहते हैं सर जी कहाँ रहते हो आप? जी मैं घर, इस वक्त मैं घर हूँ। आपको ज़्यादा कौन सा अच्छा लगता है, मैक या पीसी? एग्जैक्टली सेम, सिर्फ सर्च करते वक्त मुझे मैक अच्छा लगता था, अनलेस और अनटिल मैंने सर्च कर ली ये ऐप जिसका नाम है एवरीथिंग। आप भी सर्च कीजिए गूगल पे एवरीथिंग, इंस्टॉल कर लीजिए, उसकी सर्च विंडोज़ के अंदर, तो बहुत तगड़ी आपकी सर्च हो जाएगी। उसके बाद दोनों बराबर हैं, कोई वो नहीं है खास, कोई डिफरेंस मुझे उतना नहीं लगा, क्योंकि मैं लोगों की पेन ड्राइव नहीं कनेक्ट करता ज़्यादातर, और अगर किसी कनेक्ट करनी है तो मैक में करता हूँ, वहाँ वायरसेस का इशू कम रहता है, विंडोज़ में ज़्यादा होता है इसलिए नहीं कनेक्ट करता, तो कोई खास डिफरेंस मुझे दोनों में नहीं लगता। दोनों में क्यों यूज़ करता हूँ? ताकि हाथ सेट रहे। सर जम्मू के बारे में क्या ख्याल है? जम्मू बहुत अच्छी जगह है, जम्मू से मेरे पास काफ़ी स्टूडेंट्स आते हैं, अभी भी एक बहुत अच्छा स्टूडेंट आ रखा है, बहुत ओबीडियंट है, तो जम्मू एक बहुत अच्छी जगह है। सर फिर भी ज़्यादा कौन अच्छा लगता है? ऐसा कुछ नहीं है, मैं कभी भी ज़िंदगी में ये नहीं बोलूँगा ये ऑपरेटिंग सिस्टम मुझे ज़्यादा अच्छा लगता है या ये सॉफ्टवेयर मुझे ज़्यादा अच्छा लगता है, नहीं। आप सेम क्वालिटी एक बहुत पावरफुल स्टूडियो और एक छोटे से मोबाइल के अंदर निकाल सकते हैं, क्योंकि निन्यानवे पॉइंट नौ परसेंट डिपेंड करता है आपके यहाँ कौन सा ऑडियो वर्कस्टेशन लगा हुआ है। सर क्या Sennheiser two eighty Pro mixing के लिए सही है? जी हाँ, आप उस पर अच्छी मिक्सिंग कर सकते हैं। ये थ्री एटी प्रो है, मैं घर में ये यूज़ करता हूँ और स्टूडियो में मैं टू एटी प्रो यूज़ करता हूँ। मेरे लाइफ का पहला जो प्रोफेशनल हेडफोन था वो टू एटी प्रो था और उसके ऊपर मैंने काफ़ी गाने लोगों के मिक्स किए हैं। सर फेज़ का मिक्सिंग में क्या रोल होता है, मयंक सैनी पूछते हैं। सर्च कीजिए phase Dev next level, lecture आ जाएगा, उसके अंदर सब समझ आ जाएगा। ड्रम्स टाइट साउंड कैसे करें? कंप्रेशन डायनामिक्स आपके बहुत स्ट्रांग होने चाहिए, आपको मालूम होना चाहिए कि आपका जो लेवल है किक का, स्नेयर का, हैट का, वो कितना होना चाहिए। उसके बाद मेरी बात आती है सैचुरेशन के ऊपर। तो ये दो कॉन्सेप्ट्स जो हैं वो अपने एकदम कंठस्थ कर लीजिए, एकदम पक्के कर लीजिए।
कॉपी पेस्ट ना करें, कॉपी मैं पढ़ लेता हूँ सबके कमेंट्स, लेकिन जैसे ही कॉपी पेस्ट होते हैं उन्हें लगता है मैंने नहीं पढ़ा, मैं उसी टाइम इग्नोर करना शुरू कर देता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगर आपने तीन चार बार अपना कमेंट कॉपी पेस्ट किया, इसका मतलब मैं वो क्वेश्चन इग्नोर कर रहा हूँ। एक्सटर्नल ई क्यू कौन सा बढ़िया है? मुझे जो अच्छा लगता है, जो मैं सबसे ज़्यादा यूज़ करता हूँ, वो है मेरा FabFilter Pro Q three. S three N mouse, shout out to him, thank you thank you so much. आपने कोई क्वेश्चन नहीं पूछा, वो भी आप पूछ सकते थे। सर ट्रैक फिनिश कर नहीं पा रहा हूँ, क्या करें? ये डेफिनेटली I understand, ये बहुत इशू होता है कि आप ट्रैक जो आपका सॉन्ग है फिनिश नहीं कर पा रहे होते, नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि आपको कोई चीज़ पसंद नहीं आ रही है, कोई क्वालिटी या कुछ हो गया, या कहीं पे आपकी मेलोडी अच्छी नहीं आ रही, या कुछ रिदम फील नहीं आ रही। ख़त्म कीजिए, ख़त्म करना बहुत ज़रूरी है। एक डेडलाइन रखिए कि परसों सैटरडे तक मुझे ख़त्म कर देना है, मुझे मंडे को पाँच बजे ये गाना एक्सपोर्ट कर देना है, good quality, bad quality, good mix, bad mix, whatever, मुझे रेंडर कर देना है। एक डेडलाइन रखिए, डेफिनेटली वो ख़त्म हो जाएगा। सर ग्राफिक्स क्यू कैसा है? नो आइडिया, बिल्कुल नहीं idea. As an independent artist क्या ज़रूरी है अच्छे लिरिक्स या music? As a human being ही बहुत ज़रूरी है अच्छे लिरिक्स और म्यूजिक। हर्षित कुशवाहा कहते हैं टेक my name please. ले लिया हर्षित, आपके बहुत सारे बड़े बड़े लाल दिल मुझे दूर से ही दिख गए। सर गिटार प्रोसेसिंग पर मास्टर क्लास, जी हाँ डेफिनेटली कोई प्रोफेशनल गिटारिस्ट जब मैं किसी गाने में रिकॉर्ड कराऊंगा, मैंने सोच रखा है, तो मैं आपको उस दिन ज़रूर बताऊंगा। मुझे मालूम था जैसे ही मैं कहूँगा कि आपके बड़े बड़े लाल दिल दिख गए तो सब वो दिल कॉपी पेस्ट करना शुरू कर देंगे। ऐसा ना करें, छोटा कमेंट लिखेंगे तो किसी की क्वेरी जो आपके भी काम आ सकती है, मैं उसका जवाब दे सकता हूं, तो आपको भी वो काम आ सकती है, राइट। तो किसी जेन्युइन क्वेश्चन को आने देते हैं।
चैनल आप किसी का चैनल नहीं चेक कर पाऊंगा, बहुत कम टाइम के लिए आया हूँ, तो कुछ जेन्युइन क्वेश्चंस जो सबके काम आए उन्हें लेते हैं। सर पियानो को रियलिस्टिक साउंड कैसे कराएं, म्यूजिकल गोलू पूछते हैं। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। आ, पहली चीज़ आपको मैंने ये किसी लेक्चर के अंदर बता भी रखा है, वेलोसिटी जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। जब एक रियल म्यूजिशियन प्ले करता है, उसके हाथों की उंगलियों का साइज अलग है, हर उंगली के प्रेस होने का जो वेलोसिटी है वो अलग है, इसलिए वो एक बड़ी डायनामिक सी वाइब आती है। तो आपको वेलोसिटीज़ के साथ खेलना है, जो आप देख सकते हैं, रैंडमाइजर यूज़ कर सकते हैं आप, फिर आप स्ट्रमिंग यूज़ कर सकते हैं, स्ट्रमाइजर यूज़ कर सकते हैं, ऑल्ट एस प्रेस करेंगे, क्योंकि सभी के सभी नोट एग्जैक्टली सेम टाइम पे नहीं ऑन होते। कोई जब हम प्ले कर रहे हैं कुछ पहले बजता है, कुछ बाद में बजता है, चाहे हम कॉर्ड प्ले कर रहे हों फिर भी। तो थोड़ा सा आप स्ट्रमर यूज़ कर स्ट्रमाई सॉरी स्ट्रमाइजर यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह की वेलोसिटीज़ को कंट्रोल करेंगे, स्ट्रमाइजर यूज़ करेंगे, एक सही डीके रखेंगे अपनी रिवर्ब की, तो काफ़ी रियलिस्टिक जो है आप साउंड अचीव कर सकते हैं। लो फाई म्यूजिक ट्यूटोरियल है, सर्च कीजिए। आपके यहाँ पर म्यूजिक कोर्स एडमिशन कैसे लें, फेसबुक पे मैसेज कर दीजिए, one of my teammates will guide you with all the details. मैं एक वक्त पे बहुत कम स्टूडेंट्स ही लेता हूँ। Sir F L studio mobile पर ट्यूटोरियल लाओ, वक्त मिलते ज़रूर। एनालॉग गियर और एमुलेटर पे वीडियो, दीपेश यादव, काफ़ी वक्त के बाद किसी ने बहुत अच्छा सवाल पूछा, thank you Deepesh. इसके ऊपर मैं ज़रूर आऊँगा, क्योंकि जब भी मैं अलग अलग स्टूडियोज़ जाता हूँ, आपने मेरा व्लॉग देखा होगा अलग अलग स्टूडियोज़ वाला, वहाँ भी गियर है, तो मैं सोचा हूँ कि नेक्स्ट टाइम जब भी मैं कोई रिकॉर्डिंग करने जाऊँगा तो आपको डिफरेंस बताऊँगा कि एमुलेशन और जो हार्डवेयर है उसमें एग्जैक्टली क्या डिफरेंस होता है। मेनली है कि वो सर्किट है, ऑन है, बहुत देर से है, उसके अंदर डायोड, ट्यूब्स, ट्रायोड, बहुत सारी चीज़ें लगी हुई हैं। जो सर्किट है वो गर्म हो गया तो अपनी वो वार्मथ ऐड कर रहा है। उसकी जितनी मर्जी हम एमुलेशन ले लें वी एस टी के अंदर, प्लगइन के अंदर, बट फिर भी वो जो पीछे से करंट आ रहा है, जो उसके सर्किट में चल रहा है, वो तो डेफिनेटली वो चीज़ नहीं आएगी। काफ़ी हद तक हम क्लोज ले आएंगे तो, पर हम प्लगइन्स के साथ भी बहुत अच्छी साउंड अचीव कर सकते हैं और कोई भी गाना सुन के हम ये नहीं बता सकते कि क्या वो इस पर्टिकुलर हार्डवेयर के ऊपर या इस पर्टिकुलर सॉफ्टवेयर के ऊपर वो रेंडर हुआ है। लाऊंगा इसके ऊपर मैं डेफिनेटली लाऊंगा। प्रद्युम पूछते हैं सर सॉन्ग सॉन्ग अगर गा के कंपोज किया है, स्केल एंड कॉर्ड कैसे ढूंढें? Thanks for great teaching, my pleasure. बहुत अच्छा सवाल आपने पूछा है, इसके ऊपर मेरे एक दो लेक्चर्स भी हैं, आप वो सर्च भी कीजिएगा। uh, जैसे मैंने कुछ भी गुनगुनाया ना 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 हम्म हम्म तारा तारा रो हम्म, तो यहाँ पर मुझे सबसे पहले उसकी की फाइंड करनी पड़ेगी। हाँ टिंग, ये जो पहला नोट निकाला है टिंग, अब ये जब आया उसके बाद मुझे सिर्फ ये फाइंड करना है प्रैक्टिस के साथ कि माइनर है की या मेजर में है। हम्म हम्म तो ये माइनर में जा रही है। अब किस तरह से मैं बहुत जल्दी से निकाल रहा हूँ प्रैक्टिस करने के साथ साथ। एक बार आप, आपने अगर पहला निकाल लिया तो मेरी आप सर्च करेंगे, मेरा एक लेक्चर था कि कॉर्ड्स किस तरह से निकालें अगर आपकी म्यूजिक थ्योरी आपको नहीं मालूम है, तो उसके अंदर मैंने पूरा डिटेल में बता भी रखा है, आप ज़रूर चेक कीजिएगा। म्यूजिक थ्योरी यही है, प्रैक्टिस कर करके कर करके कुछ साल बाद ही वो पक्की होनी शुरू हो जाएगी। Sir Intel core i five ठीक है, हाँ बढ़िया म्यूजिक प्रोडक्शन के लिए बहुत से स्टूडेंट मेरे यूज़ करते हैं। सर एफ एल स्टूडियो सीख रहा हूँ आपके वीडियो से, लेकिन सॉन्ग बनाना स्टार्ट कैसे करें समझ में नहीं आ रहा। पहले आप पूरी प्रोडक्शन सीरीज एक बार देख लीजिए, आपको जब सॉफ्टवेयर का ओवरऑल आइडिया हो गया उसके बाद आप मास्टर क्लास देखिए बीट मेकिंग की, फिर आप देखिए बीट मेकिंग सेशन, फिर आप देखिए बेस लाइन और मेलोडी की मास्टर क्लास। तो ये तीन मास्टर क्लास आप dev next level लिखेंगे तो आ जाएगी, बीट मेकिंग की, बेस लाइन की और मेलोडी की। अपने आप ही आपको पता लग जाएगा सॉन्ग किस तरह से स्टार्ट करना है, किस तरह से फिनिश करना है। सर ड्रॉप बनाना सिखाएं, बहुत वीडियोस हैं इसके ऊपर, बीट मेकिंग सेशंस वगैरह भी देखिए और साउंड डिज़ाइन की वीडियोस हैं अलग अलग, सीरम के ऊपर भी है, स्पायर के ऊपर भी है, वो भी ज़रूर देखें। How to ask for internship music studio, किसी स्टूडियो जाके आप पूछ सकते हैं अगर वो इंटर्नशिप प्रोवाइड करते हो। बहुत रेयर है कि कोई स्टूडियो इंटर्नशिप प्रोवाइड करता हो, क्योंकि आप किसी स्टूडियो गए और आपने कहा जी मुझे इंटर्नशिप करनी है, तो पहला सवाल जो उनके मन में होगा, ठीक है हम इंटर्नशिप आपको प्रोवाइड करेंगे, आप हमें क्या वैल्यू ऐड कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल इस स्टूडियो के अंदर मुझे एक इंटर्न चाहिए तो आप क्या वैल्यू ऐड करेंगे, आ, किस हिसाब से आप मुझे हेल्प कर सकते हैं, तभी मैं इंटर्नशिप दूंगा। अगर आप मुझे किसी टेक्निकल तरीके से हेल्प नहीं कर सकते और सिर्फ आप साथ बैठे हैं और सीख रहे हैं, मैं काम कर रहा हूँ, आप देख रहे हैं, वो तो क्लासेस हो गई, वो तो फिर हम किसी इंस्टीट्यूट में किसी स्टूडियो में पे करके सीखने जा रहे हैं। इंटर्नशिप ऐसा नहीं होता। इसलिए म्यूजिक प्रोडक्शन डिजिटल हो गई है, कंप्यूटर पे माउस तो एक इंसान के हाथ में ही है, तो इंटर्नशिप आजकल वैसी नहीं होती। मैकेनिकल कंपनीज के दौरान ज़रूर होती है कि ठीक है आपने किसी मैकेनिकल इंजीनियरिंग कर रहे हैं और कहीं जाके आपने कोई ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री के अंदर इंटर्नशिप ली, तो उन्होंने कहा ठीक है रोज़ आप यहाँ पे नट कसते रहेंगे जितना भी ये आ रहा है, ठीक है रोज़ आप यहाँ पे पॉलिशिंग करेंगे, तो आपकी प्रैक्टिस भी हो रही है, साथ साथ उनका भी फायदा हो रहा है, वो एक टेक्निकली इंटर्नशिप होगी। बाकी आप वही स्टूडियोज़ में पर्सनली जाके कॉन्टैक्ट करके पूछ सकते हैं। मैक और विंडोज़ बोथ, जो आपको अच्छा लगे। सर म्यूजिक प्रोडक्शन का क्या चार्ज है आपका? फेसबुक पे मैसेज कर दीजिए, one of my teammates will guide you with all the details.
लैपटॉप बताइए सत्तर हज़ार के अंदर, दुकान पे जाके पता लगे कोई एक लैपटॉप पर्टिकुलर नहीं है, आ, कौन क्या स्पेक्स दे रहा है। मिनिमम आई सेवन लीजिए अगर सत्तर हज़ार के अंदर, बहुत अच्छा आ जाएगा। और कोशिश कीजिए जितनी ज़्यादा एस एस डी हो, एक सौ अट्ठाईस नहीं कम से कम two fifty six G B अगर एस एस डी आपको मिल जाती है well and good, sixteen G B RAM हो जाए तो उसके अंदर फिर वो तीन चार आपको मॉडल दिखा देगा स्पेक्स के अंदर, उसमें आपका कौन सा थोड़ा भरोसे का ब्रांड है और किसकी थोड़ी लुक अच्छी है, उस हिसाब से आपको ले लीजिए। ये नहीं है कि सत्तर हज़ार के अंदर मैं एक पर्टिकुलर बताऊँ, it all depends on the specs. Music producer और डीजे में क्या अंतर है? म्यूजिक प्रोड्यूसर अपना गाना खुद बनाता है, डीजे अपना बनाया हुआ गाना प्ले करता है या किसी और का गाना लाइव प्ले करता है। एफ एल स्टूडियो मोबाइल से भी अच्छा म्यूजिक बना सकते हैं क्या? किसी भी चीज़ से बना सकते हैं, आपकी प्रैक्टिस के ऊपर डिपेंड करता है। ओ टी टी पे वीडियो, जी ज़रूर। सर फैब फिल्टर के सैटर्न टू की मास्टर क्लास कर दीजिए ब्रीफ में, बनाई थी मैंने, उसमें मास्टरिंग बताई थी और साथ में एक एक जो भी उसके अंदर सब कुछ है मैंने सब कुछ क्लियरली बताया था। सर्च कीजिए फैब फिल्टर सैटर्न मास्टरिंग, कुछ dev next level लिखेंगे, सैटर्न dev next level, तो आपके सामने आ जाएगी। मुझे एग्जैक्ट टाइटल याद नहीं। How much cores are enough for music production? Single core score बढ़िया होना चाहिए, बाकी आ, उस उसके साथ क्या सपोर्टिंग है उस पर डिपेंड करता है। सिंगल कोर स्कोर चेक कीजिए, कितनी ज़्यादा कोर्स हैं वो सेकेंडरी बात है। सर लेबल्स तक गाना कैसे पहुंचाएं? ये बहुत लोग मुझे क्वेश्चन पूछते हैं कमेंट में, किसी तक भी गाना किस तरह से पहुंचाएंगे। उनका एड्रेस मैंने गूगल पे सर्च किया, ये रहा स्पीड रिकॉर्ड्स, ये रहा टी सीरीज, ये रहा वाइट हिल, ये ये रहा सिंगल ट्रैक, पहुंच गए। वहाँ कोई बैठे हैं, जी मैं अपना गाना सुनाना चाहता हूँ, सुनाया, उन्हें पसंद आया तो कहेंगे ओके, नहीं पसंद आया तो कह देंगे बाय बाय। बहुत ही ईजी। छः सात हज़ार में माइक कौन सा लें? डायनामिक माइक ले लीजिए, ई आठ सौ पैंतीस या ई आठ सौ पैंतालीस Sennheiser का। सर मेरा क्लोन ऑप्शन नहीं आता, आना चाहिए। सर ड्रम पैटर्न सिखाओ, kick snare arrangement Dev next level, search कीजिए आ जाएगा। बीट मेकिंग सेशंस देखिए, आप नए हैं शायद में भी। सर एम सी स्टैन जैसा म्यूजिक कैसे बनाए और मिक्स मास्टर, जी उन्हीं के म्यूजिक प्रोड्यूसर बता सकते हैं।
गुरुजी मेरी संकल्प शक्ति बहुत कमज़ोर है, किसी भी काम को मैं कंटिन्यू नहीं कर पाता, प्लीज़ कुछ बताइए। आ, ये तो आपको खुद ही देखना पड़ेगा कि किस तरह से करना है। डिसिप्लिन तो लाइफ में डेफिनेटली लेकर आना ही पड़ेगा, और जितना जल्दी ले आएंगे उतना बढ़िया है आपके लिए। तो प्रैक्टिस, क्या आपको शौक किस चीज़ का है, पैशन किस चीज़ का, ये नहीं ज़बरदस्ती के म्यूज़िक है। बहुत लोगों को ये लगता है कि म्यूज़िक उस उनका पैशन है, पर नहीं होता, क्योंकि अगर म्यूज़िक आप कर रहे हैं और बीच में मन हो रहा है कि करूं कि ना करूं, फिर आपका वो पैशन नहीं। कोई चीज़ जो आपको खुद अंदर से खींचती है, यही करना है, बस यही करना है, तो तब वो अपने आप वो एक डिसिप्लिन जो है वो बन जाता है। मेरा ये आर्ट फॉर्म था, आपका भी कोई ना कोई होगा, सर्च करें। अभिषेक कहते हैं सर आपको सुपर चैट दिया चालीस रुपए का, नेम क्यों नहीं आया? पता नहीं, नेम तो नहीं आया यहाँ पे, और कोई इंडिकेशन भी नहीं आई है, नहीं तो वो कलर आ जाता है वो ग्रीन कलर का या ब्लू कलर का। सर वोकल एक ऑक्टेव पिच शिफ्ट कैसे करते हैं? डबल क्लिक कीजिए वोकल सैंपल के ऊपर, वहां पे पिच होगा, लेफ्ट पे तीन बटन होंगे, लेफ्ट वाला पिच होगा, पूरा घुमा दीजिए राइट साइड, एक ऑक्टेव ऊपर हो जाएगा, बारह सौ सेंट ऊपर हो जाएगा। सर बेस्ट हेडफोन्स पर चीप, चीप जो है बेस्ट नहीं होंगे और जो बेस्ट होंगे वो चीप नहीं होंगे। ये एक वर्ल्ड का रूल है किसी भी चीज़ में, आप खाने की चीज़ ले लीजिए, आप कपड़ा पहनने की चीज़ लीजिए, आप कुछ भी लीजिए, तो ये तो होगा ही। D J forty seven sir artist के साथ काम कैसे करें लाइक स्नेक? ओ भाई साहब, ये तो लिंक्स, कोई टैलेंट तो सेकेंडरी चीज़ है, लिंक लिंक होना चाहिए, क्योंकि वहां तक आप मिल पा रहे हैं उनसे, उसके बाद उन्हें साउंड सुनाई, फिर आपने उनको बताया कि आप कैसे बेनिफिशियल हो सकते हैं उनके लिए अगर आपने उनके साथ गाना किया, क्योंकि उनको तो दिन में पाँच हज़ार लोग मैसेज कर रहे हैं मेरे साथ गाना करो। जतिन नाइन ये हंस रहे हैं, स्माइली, ठीक है, गुड, हंसना अच्छी बात है। सर वेलोसिटी अरेंजमेंट कैसे करते हैं? हम्म अभी देखिए उज्जवल, things may come to those who wait and things are left by those who hustle.
सो, अगर आप इस चीज़ को समझें, सर्च कीजिए यूट्यूब पे music production course Dev next level, thirty lectures आएंगे। बिल्कुल ज़ीरो से सीखना है अभी आपको, क्योंकि वेलोसिटी अरेंजमेंट जैसी कोई टर्म नहीं है, तो ऐसे नई नई टर्म्स में कंफ्यूज नहीं होना है। आपको क्या सीखना है सबसे पहले म्यूज़िक थ्योरी, टेम्पो कैसे निकालें, की कैसे निकालें, बेसिक बीट किस तरह से बनाएं, बेसिक मेलोडी किस तरह से बनाएं, उसके ऊपर फोकस कीजिए। इस तरह की टर्म्स में नहीं जाना है जो है ही नहीं, एग्जिस्ट नहीं करती, आप और कंफ्यूज होंगे और फिर कुछ वक्त के बाद आप ये कहना शुरू कर देंगे अपने आप को कि म्यूज़िक प्रोडक्शन मुश्किल लग रही है। तो ज़ीरो से एकदम ग्राउंड लेवल से स्टार्ट कीजिए, सर्च कीजिए वो थर्टी लेक्चर्स वाला, या फिर आप जो मैं नया स्टूडियो वन का म्यूज़िक प्रोडक्शन कोर्स अभी डाल रहा हूँ, आप चाहें तो उससे भी स्टार्ट कर सकते हैं। जो मेरा टू थाउजेंड सेवनटीन का है एफ एल स्टूडियो वाला पूरा कोर्स, आप उससे भी स्टार्ट कर सकते हैं। प्रॉपर स्कूल की तरह सीखें, क्योंकि वो ये जो कोर्स है आप कहीं भी जाएंगे दो ढाई लाख रुपया तीन लाख रुपया किसी भी इंस्टीट्यूट में देंगे, exactly believe me exactly same ही सिखाया जाएगा। बल्कि यहाँ पर बहुत मैं आराम से बता रहा हूँ, और आप अगर हेडफोन लगा के अकेले बैठे हैं तो आपको ये लगेगा मैं आपको अकेले सिर्फ आपको पढ़ा रहा हूँ। तो बहुत अच्छी चीज़ है। जब मैं सीख रहा था तो इस तरह की वीडियोज़ मेरे पास अगर होती तो काफ़ी स्पीड अप मैं कर सकता था। एक लेक्चर बैकग्राउंड म्यूजिक पर भी बनाओ जी, वक्त मिला तो ज़रूर। Sir how much it will cost to make one single track? Facebook पे मैसेज कर दीजिए, one of my teammates will guide you with all the details. Sir A K G K ninety two अच्छा है क्या? A K G K ninety two ठीक है, डिसेंट है, अगर आपके बजट में आ रहा है तो ठीक है। मैंने ज़्यादा यूज़ नहीं किया, एक स्टूडेंट का था तो वो एक, एक बार ही देखा है, ठीक था। सर सुर बस सात ही क्यों होते हैं, कोई साइंटिफिक या लॉजिक आंसर? सात सुर के दो एक्चुअली टेक्निकल आंसर बनते हैं। एक तो उसकी जो थ्योरी अगर आप बिल्कुल जीरो से पढ़ेंगे कि गांधार क्या चीज़ है, सारे गा मा पा इनकी सबकी फुल फॉर्म है, और स्पिरिचुअली भी पढ़ेंगे तो उनकी थ्योरीज निकल आएगी कि वो सात ही क्यों होते हैं। तो बहुत ऐसा आपने सवाल पूछा है जो एक दो लाइंस के अंदर नहीं बताया जा सकता, आपको सीखना ही पड़ेगा। भाई ट्वेंटी फोर सी में डायरेक्ट मॉनिटर वर्सेस फोकसराइट का मुकाबला, आ, दोनों अच्छे हैं, आपके रूम के ऊपर डिपेंड करता है, आपके कानों के ऊपर डिपेंड करता है, आ, और आपके मॉनिटर्स के ऊपर भी डिपेंड करता है। अगर आप मॉनिटर यूज़ कर रहे हैं या फिर आप कोई मॉनिटरिंग हेडफोन्स यूज़ कर रहे हैं। तो आपके रूम अकूस्टिक किस तरह से हैं, ये नहीं मैं कह रहा कि अकूस्टिक क्या लगा रखे हैं, room acoustic in the sense कि आपका जो एनवायरनमेंट है वो क्या बोल रहा है, किस तरह की रिफ्लेक्शंस हैं, किस तरह की एक आउटपुट आपको आ रही है आसपास से, तो उस हिसाब से आप कैसा ट्रांसेंड करते हैं उसके ऊपर डिपेंड करता है। तो कुछ लोगों का मैंने देखा है, जैसे ये एडम टी सेवन we आए हैं, मैंने एक स्टूडेंट के पास जाके देखा था, मुझे ऐसा लगा कि कोई बड़े ही बेसिक से स्पीकर है, मुझे वाइब ही नहीं आई कि मॉनिटर वाली है। और फिर मेरे एक दूसरा स्टूडेंट है एल्डोराडो, बहुत अच्छा म्यूजिक करता है, उसके studio में गया तो मुझे लगा अरे बड़े अच्छे मॉनिटर्स हैं। तो रूम के ऊपर डिपेंड करता है। सर लैपटॉप पर म्यूजिक प्रोडक्शन प्लीज़। पिछले काफ़ी सालों से मैं जो भी आपको बता रहा हूँ वो लैपटॉप के ऊपर ही है। अभी भी इस कमरे के अंदर ये लैपटॉप पड़ा है, फोन इस, इसके नीचे पड़ा है, आप नहीं देख पा रहे हैं, पर मैं लैपटॉप के ऊपर ही करता हूँ। तो लैपटॉप या computer one is the same thing. So since nineteen ninety seven ninety eight laptop या कंप्यूटर डेस्कटॉप डेस्कटॉप के ऊपर ही प्रोडक्शन हो रही है। Sir ji how to be a ghost producer and is it good or bad? बहुत अच्छा सवाल पूछा है मनीष शर्मा ने। आप सबको ये मालूम होना चाहिए जितने भी बिगिनर हैं, घोस्ट प्रोड्यूसर कैसे बने। खुद तो नहीं बना जाता, आप जाके कहीं पे बात करेंगे कि मैं घोस्ट प्रोडक्शन कर लूँगा, किसी सिंगर को, किसी म्यूजिक डायरेक्टर को या किसी कंपनी में बोलेंगे तो हो सकता है वो आपको कह देंगे ठीक है हम आपको काम देंगे, तो नाम किसी और के आएगा, आपको पैसे आ जाएंगे। सो, शुरू में पैसे कमाने के लिए अच्छी चीज़ है घोस्ट प्रोड्यूसर, क्योंकि बहुत सारे ऐसे ऐसे लेजी आर्टिस्ट हैं जिनको टेक्निकली काम नहीं आता, ना ही वो सीखना चाहते हैं। एक्चुअली uh, वो अंदर से आर्टिस्ट नहीं होते, बिजनेसमैन होते हैं और वो मनी मिंटिंग गेम के अंदर ही होते हैं, तो उन्हें घोस्ट प्रोड्यूसर चाहिए होते हैं। Is it good or bad? एक वक्त था जब मुझे लगता था शायद बैड, बट मैंने देखा है एक एक मेरे स्टूडेंट के साथ एक और स्टूडेंट आया करता था और वो एक काफ़ी नामी, मैं नाम नहीं लूँगा, बट जितने भी लोग मेरे आसपास या मुझे जानने वाले इस वक्त लाइव देख रहे हैं समझ जाएंगे मैं किसकी बात कर रहा हूँ। वो घोस्ट प्रोडक्शन करने लगा, लेकिन और जो मेन म्यूजिक प्रोड्यूसर था वो थोड़ा बेचारा भोला कह लो या बेवकूफ़ कह लो, उसने घोस्ट प्रोड्यूसर को साथ ही रखा हुआ था। जैसे मैं बैठा हूँ और मेरे साथ ही मेरा घोस्ट प्रोड्यूसर बैठा है, तो जितने भी सिंगर्स आते थे, बड़े बड़े आ रहे हैं, कोई भी आ रहे हैं, तो उनके सामने ही वो बोल देता था रिकॉर्ड कर दे, बीट बना दे, तो सबको दिखता था कि इसे तो काम आता नहीं है, घोस्ट प्रोड्यूसर को आता है। घोस्ट प्रोड्यूसर तेज था, नंबर ले लिया, चैट कर ली, पाजी किदां पाजी, वधिया पाजी, तुसी तो गॉड हो पाजी, कर करके उसने जो मेन म्यूजिक प्रोड्यूसर था जिसका बहुत ज़्यादा नाम था इंडस्ट्री में, बहुत ज़्यादा, दो तीन साल पहले ही बात कर रहा हूँ, बहुत पुरानी नहीं, उसे साइड ही कर दिया। अब सिर्फ वो घोस्ट प्रोड्यूसर है जो मेन प्रोड्यूसर की तरह फ्रंट पे आ गया और काफ़ी नाम उसका चल रहा है। तो घोस्ट प्रोडक्शन भी अच्छी चीज़ है अगर आपके अंदर ये टैलेंट है कि आप पाजी पाजी कर सके, बाकी पैसे आ जाते हैं, खर्चा निकल जाता है।
अविची कहते हैं सर वन फोर्टी रुपीज़ भेजे हैं बट आंसर नहीं मिल रहा क्वेश्चन का, सर एक कीबोर्ड मिडी बन सकता है क्या? वन फोर्टी आया नहीं वो लाइट, क्योंकि जब भेजते हैं वो लाइट आती है, इसलिए मेरे पास क्वेश्चन नहीं आ पाया। मे बी वो कुछ ट्रांजैक्शन आपकी कैंसिल हो गई होगी। तो मिडी ऑब्वियसली बन सकते हैं, ऊपर ही ऑप्शन होती है typing keyboard to MIDI keyboard. आप सर्च कीजिए अपने गूगल टैब के अंदर F L studio typing keyboard to MIDI, अपने आप वहाँ पर एक आइकॉन आपको दिखा दिएंगे कि कौन से आइकॉन पे आपने सिर्फ क्लिक करना है तो बन जाएगा। तो जो जिनको भी ये हो रहा है, जैसे अभी पहले भी एक क्वेश्चन आया था कि मैंने अभी कुछ सुपर चैट किया है लेकिन आया नहीं, मे बी कुछ ट्रांजैक्शन इशू होगा, क्योंकि नहीं तो आप सबको दिख ही रहा है, वो एक हाईलाइट हो जाता है। Twenty four C direct monitoring versus Focusrite, अभी तो जवाब दिया था, ये शायद कोई और है, मैं जवाब दे चुका हूँ, आप लाइव बाद में जरूर देख लीजिएगा अगर मैंने ये अपलोड कर दी। सर म्यूजिक प्रोड्यूसर को मिडी लेना चाहिए? बहुत अच्छा सवाल पूछा है। अगर आपको प्ले करना आता है तभी लेना है। बहुत लोग ऐसे ही लेके बैठे होते हैं, टेबल के ऊपर भीड़ लगाई होती है। अगर आप सीख रहे हैं या सीखना चाहते हैं या सीख चुके हैं तब लीजिए। Samson C C zero one mic अच्छा है वोकल के लिए? हाँ ठीक है, प्राइस पॉइंट के हिसाब से ठीक है, वैल्यू फॉर मनी। अविची मैंने आपके सवाल का जवाब दे दिया, अगेन आप कॉपी पेस्ट करें वन फोर्टी वाला नहीं आया, इधर हाईलाइट नहीं हुआ है। सर मिक्सिंग पर ट्यूटोरियल कब आएगा? हैं इतने तो आ गए, आपने फिर चैनल चेक नहीं किया। कॉपी पेस्ट मत करो तनिष्क। सर साउंड डिजाइन और साउंड सिलेक्शन में थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा है, क्या करें? Experience, time is the best teacher. कोई प्रॉब्लम नहीं हो रहा है, कोई टेंशन ना लो, काम करते रहो, कान आपके ट्रेन होते रहेंगे, अपने आप सब सही होना शुरू हो जाएगा। प्रैक्टिस करते रहिए डेली, कुछ कुछ ऐसा नहीं लेने का। सर स्टीरियो फील्ड मॉनिटर कैसे करें? सर स्टीरियो फील्ड मॉनिटर कैसे, कौन सा लें या कैसे करें? स्टीरियो फील्ड मॉनिटर कैसे करें? आप कुछ और पूछना चाहते थे शायद, आप, आप फिर से टाइप कर सकते हैं अपना सवाल, ये तो क्वेश्चन टेक्निकली बना नहीं। सर जी स्लो मोड ऑन कर दो, मैं स्क्रीन पे देख रहा हूँ, आप टेंशन ना लीजिए।
एम थर्टी एक्स या बायोडायनामिक D T to forty, दोनों ही नहीं। उसके नीचे एम ट्वेंटी नहीं ले लो अगर बजट है, क्या ही करेंगे, बजट ही तो है अपना इशू, उस चक्कर में हो जाता है। रुक जाओ और पैसे जोड़ लो थोड़े से, सेवन सेवेंटी तक ले लो। अभी ले लोगे छः महीने बाद कहोगे क्या ले लिया, है कि नहीं। एच एस फाइव या L P six depending on your room, दोनों ऑर्डर कर दीजिए अमेजोन से, दोनों सुनिए अपने रूम में, आपको किस तरह की साउंड चाहिए। कईयों को बूमी चाहिए होती है, कईयों को एकदम फ्लैट चाहिए होती है, दोनों चलाइए, जो अच्छा लगे सही है, दूसरा वापस कर दीजिए। किसी और की मत सुनिए, लोग कहेंगे के आर के बूमी होता है, यामाहा तो फ्लैट होता है, जे बी एल तो जी बड़ा तीखा है। वो अपने एक्सपीरियंस से बोल रहे होते हैं, आपके कान अलग हैं, आपका टेस्ट अलग है। पता लगे वो वाले वो क्लासिकल म्यूजिक सुनते हैं, दूसरा जो है वो कंट्री म्यूजिक सुनता है, तीसरा हिप हॉप सुनता है, आप हाउस सुनने वाले हैं। चारों के ही स्पीकर का जो रिस्पॉन्स है अलग हो गया ना, जो साउंड की परसेप्शन ही अलग होगी चारों के लिए। शिवनंदन संधू कहते हैं कैसे हैं सर जी? मैं एकदम बढ़िया जी। Sir ji A T M twenty X good headphone, ठीक ठीक। Sir where did you learn music theory? खुद ही इधर उधर से हाथ पैर मार के। आ, अगर कोई मुझे पूछता है कि आपका टीचर कौन है म्यूजिक थ्योरी में, म्यूजिक प्रोडक्शन में, तो उसके दो जवाब हैं, पहला है कोई नहीं और दूसरा है पूरी दुनिया। सर ऑनलाइन कोर्स अफोर्ड करना चाहिए या यूट्यूब से सीखें, जो आपको फील आए। अगर आपको ये लगता है मैं यूट्यूब से सीख लूँगा, सही है, यूट्यूब से सीखिए। अगर आपको ये लगता है मैं किसी के पास जाके सीखूंगा, गुड, उसके पास जाके सीखिए। ए स्टार thank you. कोई क्वेश्चन भी हो तो आप पूछ सकते हैं। आप कौन से कंट्री से हैं ए स्टार बताइए, क्योंकि हर बार आपका वो हाईलाइट दिखता है जब मैं लाइव होता हूँ तो मुझे नाम याद रहता है और आपका जो आ, ये थंबनेल है ये भी याद रहता है। भैया एक challenge, make a Bollywood song with और without vocal within thirty minutes. Pay करो, ऐसे थोड़ी टाइम वेस्ट करूंगा। Bollywood song, Bollywood song vocalist चाहिए और चाहिए। और बॉलीवुड सॉन्ग क्या होता है? एनी सॉन्ग जिस पे पैसे लगा दिए गए। सॉरी सर, हाइब्रिड मिक्सिंग बोल रहा था, वही आ, इस लाइव को पीछे करके देखिएगा, हम हाइब्रिड और एमुलेशन, हार्डवेयर, इन सब की हम बात कर कर चुके हैं कुछ पंद्रह बीस मिनट पहले। सर इंटर्नशिप कैसे ढूंढूं? आ, जाके कांटेक्ट करना पड़ेगा, इस पे भी हम अभी थोड़ी देर पहले बात कर चुके हैं।
बीस हज़ार के अंदर लाइव भजन रिकॉर्ड करने के लिए ऑडियो मिक्सर या इंटरफेस बताइए। मैं तो इंटरफेस वाला ही हूँ, मैं तो कभी भी ऑडियो मिक्सर को सपोर्ट नहीं कर रहा होता। हाँ, अगर आपको इकट्ठे तीन चार दो इनपुट लेने हो तब तो ठीक है, प्रीसोनस ट्वेंटी सिक्स सी ले सकते हैं। अगर दो से ज़्यादा इनपुट लेने हैं फिर ऑब्वियसली आपको क्वालिटी को जो है कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा, नहीं तो दो इनपुट आप एक वक्त पे ले सकते हैं। प्रीसोनस ट्वेंटी सिक्स सी मैं इस वक्त यहाँ वही यूज़ कर रहा हूँ, बहुत अच्छा है। इसके अलावा और भी बहुत आपके बजट के ऊपर है, ट्वेंटी थाउजेंड के अंदर यही आएगा, साढ़े अठारह हज़ार का ये। Sir minimum laptop specification for music production, specification minimum जो होगी आई फाइव आठ जी बी रैम, कोशिश करो आई सेवन आठ जी बी, बट ठीक है आई फाइव, क्योंकि एक्चुअली जो म्यूजिक प्रोड्यूसर है ना वो सिर्फ म्यूजिक नहीं बनाता, उसे फोटोशॉप स्किल्स भी आते हैं, आने चाहिए, मतलब वीडियो एडिटिंग भी आनी चाहिए और भी बहुत कुछ। क्योंकि आप बिगिनर हैं, आपने अपना गाना बनाया, फिर आपने मिक्स किया, फिर आपने उसकी कोई फ़ोटो बनाई, फिर अपनी वीडियो सी एडिट करके लिरिक्स लिख के यूट्यूब पे डाले, फिर कहीं से ढूंढ के कोई फ्रेश ट्यून्स या ट्यून कोर या साउंड ड्रॉप से आपने स्पॉटिफाई पे थंबनेल डाला, तो आप ऑडियो वीडियो ग्राफिक डिज़ाइनर सब कुछ ही होता है म्यूजिक प्रोड्यूसर। तो अच्छा स्पेक्स होना चाहिए, आई सेवन हो तो बढ़िया भाई। सर ल्यूइट फोर फोर्टी प्योर या Rode N T one A, hundred and one percent Lewitt four forty pure. आप मेरा लेटेस्ट आज ही मैंने एक घंटे पहले स्टूडियो वन का लेक्चर जो अपलोड किया है वो मैंने ल्यूइट फोर फोर्टी प्योर पर रिकॉर्ड किया है, तो आप साउंड क्वालिटी से ही पहचान लेंगे कितना ज़्यादा फ़र्क है। बीस हज़ार रुपये में आ, इस तरह की साउंड मैंने तो नहीं सुनी किसी माइक की। Super impressed with this one. Sir आपका नेक्स्ट सॉन्ग कब आएगा? जी बस वक्त मिलते जल्दी। यामा के कीबोर्ड अच्छे हैं, आ, पीछे यामा है, दिख रहा है, दिख जा भाई, वो रहा यामा। तो ये तकरीबन फोर्टी थाउजेंड का आया था, अभी आपको इतना ऊपर हाई एंड लेने की जरूरत नहीं है, फिफ्टीन सिक्सटीन में भी अच्छा आ जाता है। दिखा नहीं, वो रहा पीछे, तो वो यामा है, ये बहुत अच्छा कीबोर्ड है, मीडी भी उसके अंदर हो जाता है और उसके अंदर अपने भी साउंड्स हैं। मोहम्मद आदिल कहते हैं सर मैं रोज़ एक घंटे म्यूज़िक प्रैक्टिस करता हूँ, ठीक है, कभी कभी एक घंटे से ज़्यादा भी कर लेता हूँ, वेरी नाइस, स्किप नहीं करता, क्या ये इनफ है गुरुजी? जवाब दीजिए। बहुत अच्छा कर रहे हैं हम, इनफ है, आ, कोई ज़्यादा हासिल करने की इतना भी ज़रूरत नहीं है, कंसिस्टेंसी ज़्यादा ज़रूरी है। आज मैंने चार घंटे प्रैक्टिस की, अगले दिन सो गया, इससे अच्छा रोज़ एक एक घंटा करते रहें तो भी बहुत अच्छी आउटपुट आने लग जाएगी कुछ ही दिनों में। आप बहुत अच्छा कर रहे हैं, शाबाश।
सर मिक्स एंड मास्टरिंग के लिए ऑडियो इंटरफेस नीड है या नहीं? हम्म अब इसका सवाल देखिए, जो इसका जवाब सॉरी वो ये बनता है कि मिक्स मास्टर आप चाहें तो दो सौ रुपये के ईयरफोन पे भी कर सकते हैं, पर आप कहेंगे क्वालिटी नहीं आ रही। फिर क्वालिटी कैसे आएगी जी? मॉनिटर होने चाहिए, उससे थोड़ा मैं बेटर सुन पाऊंगा तो हो जाएगी। ठीक है, बेटर सुनना है, मॉनिटर ले लिए, वो किस में कनेक्ट होंगे? वो इंटरफेस में होंगे, फिर इंटरफेस की ज़रूरत भी पड़ जाएगी। अगर आप बिना इंटरफेस बिना मॉनिटर्स के कर रहे हैं कोई ऐसी सैमसंग के ईयरफोन्स पे, तब ज़रूरत नहीं है, बट ऑब्वियसली क्वालिटी से कॉम्प्रोमाइज़ होना पड़ेगा। सो, ये एक चीज़ है, जैसे जैसे धीरे धीरे हम इन्वेस्ट करते रहते हैं इन गियर में, तो डेफिनेटली हमारी जो क्वालिटी है वो भी बढ़ती जाती है। क्योंकि आपने देखा है कि पाँच हज़ार का भी ऑडियो इंटरफेस आता है और पाँच लाख का भी ऑडियो इंटरफेस आता है, तो डेफिनेटली फ़र्क तो होता ही आउटपुट में। लाइव बीट्स कहते हैं गुरुजी पीछे क्या लिखा है जे हाथ पैर ना चलाए, वो लिखा है आ, उसके ऊपर मैंने वो लगा दिया, हाथ पैर ना चलाए, क्या लिखा होगा? अच्छा, कर ज्योतिषी बुलाए राहु केतु भी दिखाए, जे हाथ पैर ना चलाए तकदीर की करे। पंजाबी पढ़ लेते हो आप? सर मैं I three पे गाना बनाता हूँ, क्या क्वालिटी में फ़र्क आएगा? नहीं, बिल्कुल क्वालिटी में फ़र्क नहीं आएगा। फ़र्क आपके प्रोसेसर पर डिपेंड नहीं करता है। आ, जो I three, I five, I seven ये क्यों हमें लेने होते हैं? ताकि मेरा प्रोजेक्ट फाइल हैंग ना करे, बस बढ़िया चले, स्मूथली चले। ऑडियो क्वालिटी से ज़ीरो रिलेशन है, चाहे कोर टू डुओ पे चाहिए, चाहे और पीछे सेम्प्रॉन ए एम डी उन पे चले जाइए। लाइव बीट्स सही था ना? आठ हज़ार के बजट में कोई इंटरफेस आठ नौ हज़ार में आ जाता है स्कारलेट सोलो, बट हेडफोन और स्पीकर दोनों का सेम ही वॉल्यूम होगा, तो वो अगर आपको इशू नहीं है तो फिर आप ले सकते हैं, अच्छी क्वालिटी है इस बजट में। सर मैं एम फिफ्टी एक्स पर मिक्सिंग करता हूँ, क्वालिटी ठीक आएगी? हाँ हाँ बहुत बढ़िया आएगी, एम फिफ्टी एक्स बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है। सर मैं अभी भी पेंटियम फोर पे गाने बनाता हूँ। <laughs> बढ़िया बढ़िया, बनाओ बनाओ, गाने बनने से वो है अपना मकसद। ऋषभ कहते हैं how to make a jingle. Okay, I have recently received four jingle projects for an important client, so I have been trying to figure out if you can guide. बहुत अच्छा सवाल, सब लोग ध्यान से सुनिए। ये पूछ रहे हैं कि मेरे पास चार जिंगल प्रोजेक्ट्स आए हैं तो मैं किस तरह से जिंगल करूं। जिंगल और एक गाना, इसमें थ्योरी वाइज तो सेम है, सुर लगेगी, ताल लगेगी, बीट आ जाएगी, मेलोडी आ जाएगी, बेस लाइन आ जाएगी, बट जो जिंगल और आ, किस चीज़ की जिंगल है वो मुझे नहीं मालूम, बट फॉर एग्जांपल मान लीजिए कि घड़ी की जिंगल है। अब आपको पहले देखना है घड़ी किस बजट की है। अगर तो महंगी है तो उस तरह के आप वीडियोस देखेंगे, किस तरह का लेविश सा म्यूजिक आपको बनाना है। फास्ट ट्रैक है, सस्ती है, पच्चीस सौ दो हज़ार रुपये के अंदर आ जाती है स्टूडेंट्स के लिए, उस हिसाब का म्यूजिक बनाना है। तो आपको जो प्रोडक्ट है वो किस तरह की ऑडियंस, किस तरह की मास की तरफ वो भेजी जाएगी, उसको रीड करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मेनली जिंगल्स के अंदर यही चीज़ है। जब भी आप देखेंगे ये जो वॉशिंग पाउडर वगैरह की एड्स होती हैं, बहुत ही सिंपल म्यूजिक और लेडीज़ ही गाना गा रही होती हैं ज़्यादातर। क्यों? क्योंकि वो लेडीज़ की तरफ फोकस होता है कि यही है जो आ, हमारा वॉशिंग पाउडर यूज़ करेंगे। आ, फिर अगर गाड़ियों की बात आती है कि सफारी डाइक और गिटारें बज रही हैं, क्यों? क्योंकि पता है कि ऑफ रोडिंग करेगा बंदा, उस तरह का होगा। तो किस तरह का आपका प्रोडक्ट है, वो प्रोडक्ट की क्या कैटेगरी है, उस तरह की पांच छह एडवर्टीजमेंट्स यूट्यूब पे देख लीजिए, आपको एक आइडिया हो जाएगा जॉनर का। फिर उस तरह की आप साउंड सिलेक्शन कीजिए, उस तरह की अरेंजमेंट कर दीजिए। ए एम डी राइजन या Intel for music production production and why, बहुत अच्छा सवाल है और ये मैं राव के साथ, निर्देशक राव के साथ कुछ दिन पहले ही डिस्कस कर रहा था। मैं इंटेल वाला हूँ तो राइजन के साथ मेरा जो लेटेस्ट एक्सपीरियंस नहीं है, बट राव कह रहे हैं कि उन, उनका ऑलरेडी जो है कंप्यूटर बहुत ज़बरदस्त है, तीन साढ़े तीन लाख का होगा। इसके बावजूद वो कह रहे हैं क्वालिटी नहीं आ रही, वो quality in the sense hang हो रहा है क्योंकि एनिमेशन ऑब्वियसली बहुत हैवी हो जाती है, कितने सारे पार्टिकल्स, मिलियन पार्टिकल्स अगर वाटर सिमुलेशन वगैरह जो भी वो करते हैं। तो वो कह रहे हैं राइजन लूंगा, राइजन जो है वो इंटेल से पावरफुल है। मैंने कहा ठीक है, क्यों है? तो देख रहा था मैं कि बेंचमार्क स्कोर वगैरह उसका ज़्यादा था, बेटर था, बट ऑब्वियसली जब मैं यूज़ करूँगा तभी मैं टेक्निकली बता सकता हूँ, क्योंकि ऑडियो और वीडियो सॉफ्टवेयर जो है दो अलग तरीके से चलते हैं, एक रैम बेस्ड है, दूसरा सिंगल कोर स्कोर बेस्ड है। तो बट हाँ, ये तो है कि अगर हम एक जनरलाइज करें तो आजकल जो बात चल रही है वो ये चल रही है कि इंटेल के ऊपर राइजन है और इन सब के ऊपर एम वन है। तो एम वन तो वैसे ही एप्पल वाला इतनी ज़बरदस्त अपनी मार्केटिंग करता है कि वैसे ही बोल देता तगड़ा, पर एक्सपीरियंस करके ही पता लगेगा। मैं फ़िलहाल इंटेल पे ही हूँ, ऑफिस में I nine है, studio में सॉरी, और यहाँ आई सेवन। और बहुत ज़्यादा मतलब राइजन ने जो तरक्की की है, एक तो प्राइस पॉइंट ऑफ व्यू से और स्पीड वाइज बहुत ज़बरदस्त है। जैसे ही रिव्यू मैंने पढ़े हैं, क्योंकि मैं लगातार देखता रहता हूँ। बाकी निर्देशक राव का जो अगला कंप्यूटर है वो इंटेल की जगह राइजन पे ही आने वाला है, तो बेस्ट उस टाइम हम बता पाएंगे। सर साउंड सिलेक्शन नहीं आ पा रहा है, आएगा आएगा, प्रैक्टिस करते रहिए।
Sir stereo field monitoring while mixing and mastering, दोनों स्पीकर्स के सेंटर में बैठिए, अपने कमरे के लेफ्ट राइट जो आपके स्पीकर है बराबर डिस्टेंस पे होना चाहिए। इक्विलेटरल ट्रायंगल बनाइए, स्वीट स्पॉट ढूंढिए आपकी हाई और मिड्स की, और लो की स्वीट स्पॉट आपकी कहाँ बन रही है, घूम के आप चेक कर सकते हैं और बिल्कुल सेंटर में बैठ के आप मिक्स कीजिए। रिफ्लेक्शंस का ध्यान रखें। सर एक वीडियो पूरी म्यूजिक इंडस्ट्री की टर्म्स और डेफिनेशन पे बनाओ। um, टर्म्स और डेफिनेशन यही है, सब कुछ नॉर्मली है, कंप्रेसर, ई क्यू, she Q, यही होता है, कुछ अलग नहीं होता। सी शार्प होता है पहला काला, डी शार्प होता है दूजा काला। ये एक टर्म है जो मुझे इंडस्ट्री में काम करते वक्त पता लगी थी। और काला भी नहीं बोलते। तो रिकॉर्डिंग के दौरान मैंने कहा जी को क्या की, कहता पहला, मैं पहला, और मैं ढूंढ रहा हूँ कौन सा नोट होता है, तो काम कर करके पता लगेगा। Official four seven musical, thank you, thank you so much. कैसे हैं आप? आपने कोई क्वेश्चन नहीं पूछा, पूछ सकते थे। ए स्टार कहते हैं sir I am from Australia, D T nine ninety pro किवें दा है प्रोफेशनल मास्टरिंग लई and best monitors, lots of love. Nine ninety pro बहुत ज़बरदस्त है। नाइन नाइन्टी प्रो और सेवन सेवेंटी प्रो में क्या फ़र्क है मैं आपको एक बता देता हूँ। नाइन नाइन्टी प्रो सुनने में लगता है ना कि सेवन सेवेंटी से बड़ा नंबर है तो ज़्यादा तगड़ा होगा, ऐसा नहीं है। सेवन सेवेंटी है ओपन बैक, नाइन नाइन्टी है क्लोज बैक। तो आपको जैसे मैं मिक्सिंग के दौरान प्रेफर करता हूँ ओपन बैक, ये ओपन बैक है, ये मैं पहनूंगा तो एकदम ढीले होंगे, ईजी, बाहर की भी आवाज़ मुझे आती रहेगी। अगर क्लोज बैक होगा तो बाहर की आवाज़ नहीं आएगी, जैसे टू एटी प्रो Sennheiser का होता है, तो वो आपको ऐसे कर देगा कि ठीक है फोकस बढ़ा देगा, लेकिन कई बार हम लो एंड जो है बेस है उसमें गलत कर देते हैं क्योंकि वो इतनी टाइट एंड हो जाती है। तो मैं प्रेफर करता हूँ seven seventy compare to nine ninety during mixing and mastering. पर मैं आपको फिलहाल ये नहीं कह रहा हूँ कि ठीक है मेरी बात सुन के सेवन सेवेंटी ले लीजिए, आप कोई वॉलमार्ट या जो भी वहाँ पर होगा दोनों लेके आइए और वापस कर सकते हैं एक महीने के अंदर I think वहाँ पे। तो आप आके सुनिए और फिर देखिए। मेरे हिसाब से मिक्स मास्टर के लिए ओपन बैक हेडफोन्स लेने चाहिए ताकि आपको आसपास के थोड़े एनवायरनमेंट की भी एक आदत रहे, आप थोड़ा नेचुरली मिक्स कर सकें। दूसरी चीज़ बेस्ट मॉनिटर्स, um, ये ऑब्वियसली बजट डिपेंडेंट चीज़ है, पर uh, मेरा जो एक्सपीरियंस है, मैंने कितने मॉनिटर्स के साथ आज तक काम किया है। I work with J B L, I work with K R K, work with Yamaha, Monkey Banana and Adam and Genelec, और इन सब के एंड फोकैल, बड़े भी हैं छोटे भी हैं। इन सब के अंदर जो मुझे लगा कि ये है जो क्वालिटी, वो है एडम। और अगर आपका बजट थोड़ा ज़्यादा है सेवन सेवन एक्स, अगर थोड़ा कम है तो A seven X, single seven single woofer वाला। और एडम ए सेवन एक्स अगर आप एक बार ले लेंगे, ख़त्म, आपको दुनिया में दूसरों की साउंड पसंद ही नहीं आएगी। दो तीन महीने लगते हैं उसके साथ कान सेट करने में, ट्रेन करने में। एक बार आपको पसंद आ गई, आपकी ट्यूनिंग होगी ना, उससे जितने मर्जी महंगे महंगे से स्पीकर आप देखें भी कितने बड़े बड़े आर्टिस्ट हैं, रहमान साहब हो गए, डॉक्टर जूस हो गए, सबने ए सेवन एक्स रखे होते हैं, जबकि वो कितने महंगे मॉनिटर्स ऐसे खरीद सकते हैं, दस लाख का हो चाहे बारह लाख का हो, उनके लिए कोई फ़र्क नहीं है। फिर भी वो उन्होंने यही वाला पेयर क्यों रखे होते हैं, क्योंकि बहुत ही क्लैरिटी है, ईयर फटीग है ही नहीं। तो मैं आपको रेकमेंड करूंगा एडम ए सेवन एक्स या A seven seven X if budget allows. अगर इतना बजट आपका नहीं जाता है तो फिर वही Yamaha H S seven white colour वाला बहुत अच्छा साउंड करता है। कलर वैसे बोल रहा हूँ, काला चिट्टा तो एक ही चीज़ है, बट मेरे एक स्टूडेंट ने अभी लिया दो दिन पहले, तो मुझे अच्छा लग रहा था। मैं उसकी अनबॉक्स वीडियो भी जल्दी डालूंगा। गुरु लोनी वाला कैसे हैं, क्या हाल चाल? पिंच एंड पंच की आइडिया कैसे आया सर? आ, मुझे हमेशा से कुछ डिफरेंट म्यूजिक बनाने का शौक है और सुनने का भी, बट जब भी मैं क्लाइंट्स के लिए बनाता था, जैसे डब स्टेप उस टाइम नया नया आया था तो मैं डब स्टेप बनाता था दो हज़ार चौदह में, कोई भी सिंगर पास नहीं करता था, आज भी नहीं करता है। वो कहते थे घर घर कर रहा है, कुछ ख़राब हो गया। मैं कहता ख़राब नहीं है भाई साहब, जितना टाइम पूरा गाना बनाने में लगा उतना एग्जैक्टली एक घर घर बनाने में लग गया। तो फिर मैं एक टाइम पे मेरा मन था कि मैं लोगों को अपनी साउंड तो सुनाऊं, गानों में तो आ नहीं रही है, ना ही कोई बैकग्राउंड में आ रही है, ना किसी जिंगल में आ रही है। तो फिर मैंने वो कुछ एक्टर्स की वो डायलॉग लेके जोड़ा और दृष्टिकोण प्रोडक्शंस पे डाल दिया। डाला, एक डाला, दो डाला, थोड़ा सा अच्छे व्यूज़ आ गए जो पहले नहीं देखे थे हमने व्यूज़, लोगों को पसंद आया। तो मैंने और निर्देशक राव ने सोचा चलो इस पर एक चैनल ही शुरू कर लेते हैं। फिर हमने चैनल बना दिया। वो निर्देशक राव को ऐसी आइडिया आ गया चुंडी मुक्का पिंच पंच, तो बस पिंच एंड पंच और बाकी सब उसके ऊपर उस वक्त अपलोड कर दिए थे। हो गए छः सात साल हो गए, आठ साल में भी। हेलो सर, मेरा एक बैंड है। ठीक है सोहम, हम अभी एक ओरिजिनल एल्बम पे काम कर रहे हैं। How to get quality like professional productions. Professional जगह पर रिकॉर्ड कीजिए और प्रोफेशनल जगह पर मिक्स कीजिए। ऑब्वियसली बजट होगा, बजट कंस्ट्रेंट हमेशा होता है, पर रिकॉर्डिंग को सीरियसली लीजिए। ये नहीं कि घर में रिकॉर्ड कर लेंगे बाद में मिक्स में देखेंगे, नहीं। सारी गेम रिकॉर्डिंग, अगर आप लाइव बैंड वाले हैं आपको एक अच्छे एनवायरनमेंट में अच्छे माइक्रोफोन, अच्छी इनपुट गियर पर ही रिकॉर्ड करना चाहिए और एक अच्छे आर्टिस्ट से, एक अच्छे इंजीनियर से मिक्स करवाना चाहिए।
आलम झा कहते हैं sir ji big fan, I am fifteen years old, I want to be music producer, how should I start, please guide me. Music production course Dev next level search करेंगे, थर्टी लेक्चर्स आ जाएंगे, वो सीखिए, उससे आपका एक बेस बन जाएगा म्यूजिक प्रोडक्शन एक्चुअली एक्चुअली चीज़ क्या होती है। उसके बाद आप बीट मेकिंग सेशंस देखिए, मास्टर क्लास बेस लाइन की देखिए, मास्टर क्लास बीट मेकिंग की देखिए, मास्टर क्लास मेलोडी की देखिए, और सबसे important kick snare arrangement Dev next level, ये जरूर सर्च कीजिए। ये जो आठ नौ चीज़ें मैं हमेशा बताता हूँ सबको, इससे आपका बेस एकदम स्ट्रांग हो जाएगा। ज़रूर ये वाले जो जो मैंने बोले हैं वीडियो को बैक करके देख लीजिएगा, अभी भी आप लाइव में भी शायद बैक कर सकते हैं, फिर सुन लीजिए और नोट डाउन कर लीजिए कि मैंने कौन कौन सी वीडियोस बोली हैं। बिलीव मी, अगर आपने उनको दिल से उन वीडियोस को सुन लिया, प्रैक्टिस कर ली, समझ लिया, फिफ्टी परसेंट गेम डन। चलिए आखिरी पाँच मिनट, काफ़ी देर हो गई है लाइव, राइट, तो तकरीबन एक घंटा होने वाला है। Focusrite Scarlett studio bundle कैसा है? ठीक है, बढ़िया काम कर देता है। सर स्टेम कैसे बाउंस करने चाहिए, इसके ऊपर है मेरा एक लेक्चर, सर्च कीजिएगा, मुझे टाइटल नहीं याद पर ऐसा ही कुछ होगा, आप लिखेंगे stems Dev next level how to send for mix, तो ऐसा आ जाएगा कुछ। सर एक वीडियो साउंड सिलेक्शन पे बना दो, ये मैं पहले भी पढ़ लिया था लुकास, लेकिन आपकी जो रोने वाली स्माइली है उस वजह से मैं रिप्लाई नहीं कर रहा। आप शायद लाइव पहली बार आए हैं, आप सब लोगों को यहाँ पर मालूम है कि रोने वाली स्माइली वाले का जवाब मैं नहीं करता, हंसने वाली करनी है। ये देखो ये नीचे कितने अच्छी दी है दिल वाली स्माइलियाँ, नवीन शर्मा, इनकी पढ़ेंगे। Sir I don't sleep whole night, मैं प्रोड्यूस करता हूँ और पूरा दिन सोता हूँ। सही है, शुरू में सब यही करते हैं, मैं भी ये करता था, बाद में जब पता लगता है हेल्थ ख़राब हो जाएगी फिर हम उल्टा कर देते हैं, और हमें लगता है रात को पूरी रात पता भाई ने काम किया, अच्छा फिर दिन में दिन में सो गया, तो ये कोई बात थोड़ा बनी, तो सेम ही हो गया दिन वाले, तो घंटे तो उतने ही निकले। बट ठीक है भाई, भाई रात को शांति होती है और ज़्यादा फोकस रहता है, तो अच्छी बात है, पर हेल्थ का भी ध्यान रखना चाहिए। ऑफिशियल फोर सेवन म्यूजिकल कहते हैं सर मैं Audio Technica A T two zero two zero buy किया है, बहुत अच्छी चीज़ आपने बाई की है, छः सात साल में यूज़ किया है, बड़ा घैंट है, बहुत अच्छी क्लैरिटी है, बहुत अच्छी सफाई है, लो एंड मतलब मड वगैरह तो खिंचता ही नहीं, बहुत बढ़िया चीज़ दी है, शाबाश। सौम्यदीप कहते हैं सर क्या केबल क्वालिटी माइक के आउटपुट पे इंपैक्ट करता है? डेफिनेटली करता है। और म्यूजिक डिस्ट्रीब्यूशन कैसे करें और रेवेन्यू कैसे लें?
केबल क्वालिटी डेफिनेटली करता है। मैंने एक ब्लॉग के अंदर आपने देखा, मैं स्पेशली एटीन सेक्टर चंडीगढ़ गया था बिजली मार्केट अपनी केबल्स लेने के लिए, ये नहीं कि बस अमेज़न से मैंने ऑर्डर कर दी थी। तो डेफिनेटली करता है। आपके स्पीकर्स और माइक में हिस साउंड आ रही होती है, वो जो नॉइजेज वो लॉसेज आ रहे होते हैं, उस पर भी बहुत ज़्यादा उन, इनकी वजह से भी होता है। फिर हम बात करते हैं म्यूजिक डिस्ट्रीब्यूशन की। Sound drop dot com, fresh tunes dot com, इनके ऊपर आप फॉर फ्री अपलोड कर सकते हैं, या फिर आप अपने आसपास कोई लोकल ढूंढ सकते हैं, जो डिस्ट्रीब्यूटर लोकल भी मिल जाते हैं, और वो आपका गाना अपलोड कर देंगे। तीन महीने या छः महीने के अंदर जो भी उनकी आप होती है, साउंड ड्रॉप तो हर महीने आपको भेज देगा, लिस्ट आ जाती है कि आपका गाना इतना प्ले हुआ है और आपने इतने रुपए कमाए हैं या नहीं भी कमाए हैं, जो भी है तो आ जाता है। तो यहाँ से रेवेन्यू जनरेट हो जाता है। बट रेवेन्यू इतना ईजी जनरेट नहीं होता। फॉर एग्जांपल आप मुझे देखिए, मेरे दो चैनल हैं, एक डेढ़ लाख सब्सक्राइबर है, एक सत्तर कितने चौहत्तर हज़ार सब्सक्राइबर होने वाले हैं। आज तक मुझे स्पॉटिफाई से फिलहाल एक रुपया नहीं आया, क्योंकि आप लोग शेयर ही नहीं करते, स्पॉटिफाई पे जाते ही नहीं। तो पहला तो फोकस यही है कि लोगों लोग मेरा गाना सुन लें, चार लोग सुन लें, खुशी मिल जाए, यही बहुत है। रेवेन्यू तो बात की बात है। तो money is a good by product but a poor point of focus. आखिरी एक सवाल लेंगे और फिर चलेंगे, एक घंटा हो गया है दोस्तों। नीतीश शर्मा कहते हैं hello sir, I am your big fan sir, एक रिप्लाई दे दो। रिप्लाई ले लो। ठीक है दोस्तों, तो फिर मिलते हैं। आ, काफ़ी सारे क्वेश्चंस और आ रहे हैं, सबको बाय बाय है। Manu Sharma bye bye, Naveen Sharma bye bye, Rohan Gupta, Kirat music. आ, फिर मिलेंगे किसी और लाइव सेशन में। आ, काम शाम कर लेते हैं, मिलते हैं किसी और वीडियो, किसी और ब्लॉग, किसी और लेक्चर, किसी और लाइव सेशन में। तब तक के लिए Dev next level signing out. नमस्ते।